अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज इस वीडियो में मैं आपसे एक सिंपल होम रेमेडी शेयर करूंगी जो आपकी पीरियड CRAMPS को स्टॉप करने या रिड्यूस करने में हेल्प कर सकती है। कई फीमेल्स को पीरियड्स के स्टार्ट में यूट्रस की कॉन्ट्रैक्शंस की वजह से बहुत ज़्यादा CRAMPS पड़ते हैं, जो कि पीरियड्स के स्टार्ट में ज़्यादा होते हैं और with the passage of time वो रिड्यूस हो जाते हैं। देखने में आया है कि ऐसी फीमेल्स में प्रोस्टाग्लैंडिन्स की प्रोडक्शन ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से मसल्स ऑफ द यूट्रस ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। उनके ज़्यादा कॉन्ट्रैक्शन की वजह से blood flow in the blood vessels reduce या स्टॉप हो जाएगा, जिसकी वजह से वहाँ पर इस्कीमिया हो जाएगा। इस्कीमिया की वजह से शदीद पेन होती है, तो इस पेन को डिसमेनोरिया कहते हैं। जब डॉक्टर्स के पास हम डिसमेनोरिया की कंप्लेन के साथ जाते हैं तो डॉक्टर्स हमें ऐसी मेडिसिन देते हैं जो कि प्रोस्टाग्लैंडिन्स की प्रोडक्शन को इनहिबिट करते हैं। उसका नाम होता है एनसेड। सो अगर आप ऐसी मेडिसिन घर में लेना चाहें तो सिंपल सी मेडिसिन जो तकरीबन हर घर में अवेलेबल होती है, that is called mefenamic acid, यानी कि PONSTAN। PONSTAN आपने लेनी होती है। अगर 250 मिलीग्राम है तो एक गोली सुबह, दोपहर, शाम पीरियड्स के फर्स्ट 3 डेज आपने लेनी होती है। अगर इसकी डोज 500 मिलीग्राम है तो आपने सुबह शाम लेनी होती है फॉर 3 डेज। ये मेडिसिन आपने डॉक्टर्स के मशवरे के साथ लेनी है। लेकिन अगर आपकी यही पेन एक सिंपल होम रेमेडी से रिलीफ हो जाए तो इससे बेस्ट कुछ भी नहीं। इस टी को बनाने के लिए आपको चाहिए जिंजर मीन अदरक and few drops of honey. आपने इसको बनाना कैसे है कि 1 ग्लास ऑफ बॉइलिंग वाटर में आपने 1 पीस ऑफ अदरक डालना है और इसको इतना बॉईल करना है कि 1 कप रह जाए। इसमें आपने फ्यू ड्रॉप्स ऑफ हनी को ऐड करना है और आपने इसको दिन में 3 बार इस्तेमाल करना है। It's a magic remedy. आप इसको रेगुलरली भी यूज कर सकते हैं because it has anti inflammatory properties. ये आपके हार्मोन्स को भी रेगुलेट करेगा और आपके वेट लॉस में भी हेल्प करेगा। Kindly share your experience. Like the video if you liked it and share it for public awareness. Thanks.